मेरा नाम है शेखर द्विवेदी। दोस्तों, नए संसद भवन को लेकर पहले ही संग्राम कम नहीं था। कांग्रेस समेत उन्नीस पार्टियां जो हैं, विपक्षी पार्टियां, वो प्रधानमंत्री मोदी और केंद्र सरकार के खिलाफ मोर्चा संभाले हुई थी। लेकिन इस पूरे समीकरण में एआईएमआईएम यानी कि ओवैसी की पार्टी का क्या स्टैंड होगा, इसे लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई थी, क्योंकि ओवैसी ने इस मामले को लेकर अपने पत्ते अभी तक नहीं खोले थे। क्यों नहीं खोले थे, इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल हो रहा था। लेकिन अब ओवैसी का बयान आ गया है। ओवैसी ने नए संसद भवन को लेकर बयान दिया है और प्रधानमंत्री मोदी को सुझाव भी दिया है कि आप पीछे हट जाइए। क्या कुछ कहा है ओवैसी ने, लेकिन अपने इस बयान के साथ ही उन्होंने एक नया राग भी छेड़ दिया है। क्या है पूरी खबर आपको बताते हैं। दरअसल ओवैसी ने कहा है कि नए संसद भवन की जरूरत है, इसको कोई अस्वीकार नहीं कर सकता, लेकिन इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री द्वारा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत के खिलाफ है। तो ये ओवैसी ने कहा है। लेकिन बड़ी बात, संसद भवन की जरूरत की बात उन्होंने स्वीकार कर ली है। कहा है कि नए संसद भवन की जरूरत है, इसको कोई अस्वीकार नहीं कर सकता है। इसको इस लिहाज से भी समझिए कि उन्होंने साफ कर दिया है उस बयान की खिलाफत करते हुए जिसमें लगातार इस तरह की बात उन्नीस पार्टियां जो विरोध कर रही हैं उनकी तरफ से कही जा रही है, खास तौर पर संजय राउत की तरफ से, कि इस संसद भवन की, नए संसद भवन की कोई जरूरत नहीं थी, पुराना संसद भवन जो था वही सौ सालों तक अभी चल सकता था। लेकिन यहां पर ओवैसी ने उन उन्नीस पार्टियों से अपने स्टैंड को थोड़ा सा डेविएट करते हुए कहा है कि नए संसद भवन की जरूरत है, इसको कोई अस्वीकार नहीं कर सकता है, लेकिन इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री द्वारा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत के खिलाफ है। विपक्षी दलों ने हमारी पार्टी से संपर्क नहीं किया। उद्घाटन लोकसभा स्पीकर को करना चाहिए क्योंकि वो संसद के अभिरक्षक हैं। तो बड़ी बात बोल गए हैं कि विपक्षी दल जो उन्नीस दल जो हैं उन्होंने ओवैसी से संपर्क ही नहीं किया और इसे लेते हुए उन्होंने एक नया राग छेड़ा और कहा है कि दरअसल न राष्ट्रपति न प्रधानमंत्री, इसका उद्घाटन जो है वो स्पीकर को करना चाहिए। वजह भी बता दी, क्योंकि वो संसद के अभिरक्षक हैं। तो दिलचस्प है ओवैसी का स्टैंड। ओवैसी आगे भी कहते हैं, हम प्रधानमंत्री से अपील करते हैं कि आप पीछे हट जाइए और स्पीकर ओम बिरला को उद्घाटन करने दें। अगर प्रधानमंत्री ऐसा करेंगे तो हम कार्यक्रम में जरूर आएंगे। तो ये बड़ा बयान ओवैसी का। लेकिन ओवैसी के, के बयान के बीच में राहुल गांधी का भी ट्वीट आ गया है। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए इस मामले पर एक बार फिर से अपनी प्रतिक्रिया दी है। क्या कुछ कहा राहुल गांधी ने, वो भी जानिए। राहुल गांधी ने लिखा है कि राष्ट्रपति से संसद का उद्घाटन न करवाना और न ही उन्हें समारोह में बुलाना, ये देश के सर्वोच्च संवैधानिक पद का अपमान है।
संसद अहंकार की ईंटों से नहीं, संवैधानिक मूल्यों से बनती है। तो ये राहुल गांधी ने कहा है। तो कुल मिलाकर राहुल गांधी इसी बात पर अड़े हुए हैं कि राष्ट्रपति से उद्घाटन होना चाहिए, प्रधानमंत्री से नहीं। ओवैसी ने तर्क दिया है कि न प्रधानमंत्री न राष्ट्रपति, ओम बिरला कर दें तो मजा आ जाएगा। आपको क्या लगता है? आपकी जो भी राय हो नीचे आकर कमेंट सेक्शन में उसे जरूर लिखें। धन्यवाद।